हेलो फ्रेंड, मैं हूं नीरव, वेलकम है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल dev sky में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम ये जो हमारा ड्रोन है quadcopter, उसमें हम लगाएंगे kk board. kk board जिसका पूरा वीडियो भी मैंने हमारी चैनल में बहुत टाइम पहले अपलोड कर दिया है, तो वो आप देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कीजिए, वहां से आप ये वीडियो देख सकते हो। आज के वीडियो में मैं ये जो kk board है उसे हमारे quadcopter में फिट कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा, और जो सेटिंग है उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो फ्रेंड्स चलिए quadcopter को फिट करना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम हमारा जो कंट्रोलर है उसको ओपन करते हैं और उसमें से सारी चीज़ें बाहर निकाल देते हैं। ये है बजर और ये है दोनों केबल, ये है तीन, वो सिग्नल का केबल है सिग्नल के लिए, और ये एक केबल है जो हमारा नॉर्मल केबल आता है वैसा ही इसे हम यूज़ करेंगे kk board को रिसीवर के साथ Connect करने के लिए। पहले मैं ड्रोन को ऐसा कर देता हूँ कि हमारा ड्रोन का जो आगे का साइड है वो एक साइड रहे, तो हम कंट्रोलर को ऐसे लगाएंगे, ऐसे जो हमारे ड्रोन का आगे का साइड है वहाँ पे बटन नहीं आएंगे, जो पीछे का साइड है वहाँ पे बटन आएंगे, आगे के साइड ये है। और यहाँ पे एग्जैक्ट सेंटर में हमें कंट्रोलर को लगाना है। कंट्रोलर लगाने से पहले मैं मार्कर पेन से यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये कौन सा मोटर है, कौन सा मोटर है, क्योंकि हमें गलती की कोई चांस ना रहे। तो फ्रेंड्स जो हमारा एक नंबर का आर्म से यानी कि ये वाला वो है क्लॉकवाइज, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं सी डब्ल्यू, सी डब्ल्यू एक नंबर है तो यहाँ पे एक लिख देते हैं। देन हमारा दो नंबर का आर्म से ये, तो यहाँ पे लिख देते हैं दो सी सी डब्ल्यू यानी कि काउंटर क्लॉकवाइज। फिर तीन नंबर का आर्म है ये, तो यहाँ पे लिख देते हैं तीन, और ये आर्म है हमारा क्लॉकवाइज तो यहाँ पे सी डब्ल्यू लिख देते हैं। देन ये आर्म है हमारा चार नंबर का, और ये आर्म है हमारा काउंटर क्लॉकवाइज, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं सी सी डब्ल्यू। तो फ्रेंड्स हमने लिख दिया है चारों आर्म के ऊपर कि ये आर्म कौन सा है। देन अब हम कंट्रोलर को लगा देते हैं। तो ध्यान रहे एग्जैक्ट सेंटर में ही लगाना है, चारों ओर से बराबर जगह छूटनी चाहिए। जितना हम एक्यूरेसी से काम करेंगे उतना हमें स्टेबिलिटी में भी एक्यूरेसी मिलेगा। तो ये अभी ये जो टू ए टैप है वो मैं निकाल देता हूँ।
तो फ्रेंड्स, अभी हमने kk board को ड्रोन के साथ फिक्स कर दिया है टू ए टैप से। ये निकलेगा नहीं, अच्छे से अगर आपने चिपकाया है तो नहीं निकलेगा। Then सबसे पहले मैं kk board की सेफ्टी के लिए ये जो लेग है उसे लगा देता हूँ, क्योंकि क्या है, कोई बार अगर ड्रोन गलती से भी गिर जाता है या कोई प्रॉब्लम की वजह से कोई एक्सीडेंट होता है तो kk board को कोई नुकसान ना हो, इसीलिए दूसरा कोई पर्पज़ नहीं है इसे लगाने का। इसे अगर आप चाहे तो लगा सकते हो या फिर इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, then अब हम हमारा जो रिसीवर है उसे लगा देते हैं। तो रिसीवर को हम यहाँ पे लगाएंगे, इस तरह से लगाएंगे। तो उसको मैंने वेलक्रो से लगाया है क्योंकि मैं बहुत सारे गैजेट बना रहा हूँ तो रिसीवर मुझे निकालना पड़ता है, इसलिए मैं रिसीवर मोस्टली गैजेट में वेलक्रो से ही लगा रहा हूँ कि मैं आसानी से इसे निकाल सकूँ। ये इसको हम यहाँ पे और यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन एक को शायद हम नीचे की साइड लगाएंगे, वो देखते हैं बाद में कहाँ लगाना है। पहले हम इसका wiring कर लेते हैं। तो हमें चैनल वन में ये केबल लगाना है रिसीवर के चैनल वन में, और ये जो हमारा कंट्रोलर है उसका यहाँ पे चैनल है सारी, यहाँ पे लिखा हुआ ही है कौन सा चैनल कौन सा है। फिर भी ये सारे हैं जो एट है वो है मोटर के लिए, और ये हमारा जो है फाइव चैनल दिए गए हैं हमें रिसीवर के साथ में Connect करने के लिए। तो चैनल वन है उसमें हम लगाएंगे, लेकिन हमें ध्यान रखना है यहाँ पे लिखा हुआ ये माइनस और बीच वाला है वो फाइव वोल्ट और लास्ट में है जो डिस्प्ले के नज़दीक है वो है सिग्नल। तो यहाँ पे हमें सिग्नल का केबल सिग्नल में ही लगाना है, लेकिन उससे पहले ये वायर कम पर लग रहा है तो मैं पहले ये कनेक्टर की मदद से इसे लंबा कर लेता हूँ। और then यहाँ पे हमारा जो रिसीवर है उसके चैनल वन में मैं ये लगा देता हूँ। याद रहे यहाँ पे हमें लगाना है, उसमें भी जो सिग्नल का वायर है वो सबसे ऊपर का है वही है, तो हमें ऐसे ऊपर ऊपर रहे सिग्नल का वायर ऐसे लगा देना है। Then ये वायर को मैं नीचे से निकाल रहा हूँ।
और then इसे हम लगाएंगे चैनल वन में इस तरह से। तो ये हमने लगा दिया है। Then ये दूसरा केबल है, इसे, इसे भी हम ऐसे ही लगाएंगे। पहले केबल के साथ में कनेक्ट करके इसे लंबा कर देंगे। ये हो गया। Then इसे है ना हम ऐसे सिर्फ सिग्नल वाली लाइन में ही लगाएंगे। और याद रखना है हमें चैनल टू है उसमें वाइट लगा रहे हैं, तो यहाँ पे हमारा जो कंट्रोलर है उसकी चैनल टू में भी हमें वाइट ही लगाना है, ठीक है। तो उसका केबल भी मैं नीचे से ही निकाल देता हूँ और यहाँ से ऊपर कर देता हूँ। यहाँ पे हमने तीन केबल चैनल वन के लिए इसलिए यूज़ किए हैं क्योंकि ये रिसीवर है उसको पावर देने के लिए हमें यहाँ पे प्लस माइनस लेने हैं। फिर सारे में से पावर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे, ये जो बाकी के चैनल है टू थ्री फोर, तो उसके लिए हम ऐसे लगाएंगे। तो टू में हमने वाइट लगवाया है तो वाइट हमें लगाएंगे इस तरह से, सिग्नल में आए वाइट इसी तरह से लगाना है। Then red वाला है तो रेड वाला भी सिग्नल का ही है। यहाँ पे ये वायर सिर्फ ऐसा है जो गलती करा सकता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है रेड वायर हमें यहाँ पे सिग्नल के लिए ही यूज़ किया है और ये ब्लैक वायर है उसे भी हमने सिग्नल के लिए ही यूज़ किया है। तो ये तीनों वायर इस तरह से लगेंगे। ये चैनल को सिर्फ सिग्नल ही देंगे और यहाँ पे भी सिग्नल ही लेंगे, ठीक है। तो अब हम करेंगे ये जो सारे मोटर है उसके वायर का, अभी हमारे बोर्ड को हमने पावर नहीं दिया है तो वो पावर कहाँ से लेगा, तो वो पावर लेगा ईएससी में से। तो हमें सारे वायर को हम नीचे से ले रहे हैं, हमें यहाँ पे लगाना है। इसे नीचे वायर रहने देते हैं अभी, बाद में हम ठीक कर देंगे। ये हमारा तीन नंबर का है वायर, अभी हम लाइन में ही शुरू करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो ये पहले सबसे पहले मैं एक नंबर का वायर ले लेता हूँ। ये एक नंबर के वायर को मैंने ले लिया है नीचे से। अब इसे लगाना है, उसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए आप, सिग्नल फाइव वोल्ट और माइनस। तो ये हमारा रेड वाला है वो फाइव वोल्ट है, ब्लैक वाला माइनस है और वाइट वाला सिग्नल है। तो हमें इस तरह से लगाना है। तो यहाँ पे वन, then इसी तरह से सेम टू थ्री सारे लगा देने हैं। Then ये हमारा टू का है तो उसे भी हम लगा देते हैं।
देन ये थ्री। अभी हमारा quadcopter है तो चार ही सीरियल, चार ही चैनल यूज हो गए। और देन ये है हमारा फोर। तो फ्रेंड्स, हमने चारों मोटर, ईएससी और रिसीवर के साथ में इसका wiring कर दिया है। अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बज़र एक बाकी है, अगर बज़र हम लगाना चाहते हैं तो हमें लगाना है, बाकी कोई बात नहीं है, इसे लगाना ज़रूरी नहीं है। फिर भी आपको एक बार समझ आए इसलिए मैं अभी बज़र लगा रहा हूँ, बाकी बज़र लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये बज़र का क्या है, वो जब तक ड्रोन आर्म नहीं होगा तब तक ये शुरू ही रहेगा, तो ये थोड़ा इरिटेटेड लगता है मुझे, इसलिए मैं इसे नहीं लगाता हूँ। अभी हम इसमें बैटरी Connect करेंगे। अगर हम फर्स्ट टाइम बैटरी Connect कर रहे हैं तो थोड़ा सा तुरंत निकाल सके, इसी तरह रहिए ताकि कोई प्रॉब्लम है तो हम तुरंत इसे निकाल सके। तो सही है। तो अभी मैं अच्छे से बैटरी लगा देता हूँ। देखो आप देख सकते हो बजर कितना बज रहा है, इसलिए मैं इसे नहीं लगाता, फेंक देता हूँ। अभी ऐसा ही ड्रोन रखेंगे, यहाँ पे सेफ लिखा हुआ है, तो इसका सेटिंग के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और जब तक आप फ्लाई नहीं करने वाले हो तब तक इसमें प्रोपेलर ना लगाए, क्योंकि क्या है अभी सेटिंग कर रहे हो और ये शुरू हो गया तो आपको लगने का चांस रहता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ड्रोन के बारे में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, और व्हाट्सएप पे भी आप पूछ सकते हो जिसका नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और सारे सोशल मीडिया में भी पूछ सकते हो जिसके लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर आपने अभी तक पुराने वीडियो नहीं देखे तो वो सारे भी देख लीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.